हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवम। दोस्तों, आज का ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आज की इस वीडियो में मैं आपको BSc first year chemistry first paper inorganic chemistry का पेपर दिखा रहा हूँ। दोस्तों, ये पेपर तीन सेक्शन में बटा है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में very short answer type question पूछे जाते हैं और हर एक प्रश्न एक नंबर का होता है और सभी प्रश्न को आपको लगभग 50 वर्ड में लिखना होता है। तो दोस्तों, आप पहले प्रश्न को आराम से देख लीजिए, पहले के दूसरे को देख लीजिए और पढ़ लीजिए, तीसरे चौथे सबको आराम से वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। आगे चलते हैं दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। तो question number five, question number six, question number seven, question number eight आपके सामने आ गया है। वीडियो को पॉज करके आराम से क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नाइन और क्वेश्चन के टेन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नाइन और टेन आपके सामने आ गया है, वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए। आगे बढ़ते हैं, अब हम आ चुके हैं दोस्तों सेक्शन बी में। सेक्शन बी में जो भी प्रश्न है वो पाँच नंबर का है और सभी प्रश्नों को आपको लगभग दो सौ वर्ड में लिखना है। इस सेक्शन की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपको ये वाला प्रश्न आता है तो आप इस प्रश्न को कीजिए, नहीं तो आप नीचे एक प्रश्न और दिया रहता है, आप उसको कर सकते हैं। अर्थात अगर आपको पहला प्रश्न अच्छे से आता है तो आप उसको करिए, नहीं तो सेकंड वाला कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर और का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। अब दोस्तों सेक्शन बी के तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आराम से वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। क्वेश्चन तीन और क्वेश्चन चार। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन फाइव को भी आप वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए और क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी। ओके, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम आ चुके हैं सेक्शन सी में। दोस्तों सेक्शन सी में जो भी प्रश्न होते हैं वो एल ए क्यू अर्थात लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं और केवल आपको इसमें दो प्रश्न करना होता है। और इस सेक्शन का जो टोटल मार्क्स है वो पंद्रह नंबर है, अर्थात हर एक प्रश्न साढ़े सात नंबर का है। तो वीडियो को पॉज करके आराम से क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। क्वेश्चन सेवन और क्वेश्चन एट को भी पढ़ लीजिए। ओके, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो question number nine, question number ten को आप वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए।
यहाँ पर आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर हमारा पेपर हो जाता है ख़त्म। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको इस पेपर का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम इसका पीडीएफ जल्द ही अपलोड करेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।